नमस्कार दोष्टो आज हम बात करेंगे जो मुकाबला होने वाला है सिन्नी सिक्सर और एडलेट स्टाइकर के बीज में इसके बारे में इस बात को आप याद रख कर चलिएगा कि जढ़ा मुकाबले यहां पर नहीं खेलेगा है कि आफर टोष्ट हम सवी इंफर्मिशन आपके लिए टेलिग्राम पर ही फ्रॉइड कराने वाले है तो प्लीज आप तेलिग्राम जोइन करना हमारा बिलकुल मत भूलिएगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर वारिस होने के chances हैं और जो changes है ना वो हम टेलिग्राम पर आपके लिए update करेंगे हाला कि हम यहाँ आपके लिए बता देंगे कि क्या-क्या changes होने वाले हैं लेकन जो final update आएगी वो टेलिग्राम पर ही आएगी यहाँ पर आप देख सकते हो BBL का एक मात्र मुकाबला यहाँ पर खेल लगा है वो भी second बले बाजी करती हुए विन किया था दोस्तों उसमें पहली इनिंक्स में 151 रवन बनाकर उसे chase कर लिया था आप यहाँ पर देख भी सकते हो तो आप इसमें मैं average score आपके लिए कुछ बता नहीं सकता दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे तो पाओगे एक जो मुकाबला खेल लगाया था और second innings में भी spinner ने एक विकेट निकाला और पेस बॉलर का आप देखोगे फर्स टीनिंग में तीन विकेट और second innings में भी तीन विकेट पेस बॉलर ने निकाले और pitch report मेरे पास जो भी आएगे after toss में टेलिग्राम पर अब्डेट कर दूँगा दोस्तों बात करें head to head मुकाबलों के बारे में तो दोनों टीमों के बीच अकुल 18 मुकाबले खेले गए इनमेंस दोस्तों सिन्नी सिक्सर ने 11 मुकाबले और एडलेट स्ट्राइकर ने 7 मुकाबले भी किये हैं तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर शिन्नी सिक्सर थोड़ी भारी पढ़ती हुई नेजर आ रही है एडलेट स्ट्राइकर पर तो दोस्तों यहाँ पर एडलेट स्ट्राइकर को भी आप अवोईड करकर नहीं चल सकते हैं और मैं आपके लिए एक बात बता दूँ किरिशलें खेलती हुई नेजर नहीं आएंगे इंटरनेहनल T20 के लिए वहाँ से रवाना हो चुकी है तो आपके लिए एक खेलती हुई नेजर नहीं आएंगे अब इनकी जगे किसको मुखा मिलेगा वो अपडेट में टेलीग्र 0 विकेट, 6 रन प्लस विकेट नहीं मिला और दोस्तो 16 रन प्लस 2 विकेट, उसके बाद आप देखोगे 3 रन 3 विकेट, 65 रन विकेट नहीं मिला 9 रन 1 विकेट, 84 रन विकेट नहीं मिला बहुत important player है, definitely आप इन्हीं अपने टीम में try कर सकते हो, और इसमॉल लीग में आपके लिए captaincy फ्लस 22 captaincy के बहुत सांदर option है तो बिल्कुल definitely आप इन्हीं अपने टीम में try कर सकते हो, उसके बाद नाम आता है Travis Head, जो कि दोस्तो टीम के captain है सिर्फ एक ही मुकाबला इस season में अभी तक इन्होंने खिलाए, क्योंकि नेशनल डूटी पर थे दोस्तो आप संभब्ता खेलती हुए नजर आ जाएंगे तो Travis Head को आप अपने टीम में try जरूर कर सकते हो उसके बाद Chris Lynn तो खेलेंगे नहीं इनकी जगे किसको मिलीगे दोस्तो अपडेट में तो Travis Head को तो आप अपने टीम में try कर सकते हो उसके बाद Adam Hughes, Adam Hughes का आप यहाँ पर देखोगे तो पाओगे आप 19, 21, 33 और 38 उसके बाद आप देखोगे 5, 56, 18, 8, 28, 24 और 40 मलत पूरे मुकाबले खेले हैं लेकिन दोस्तो कुछ एतनी प्रभावित करने वाली इनिंग्स नहीं खेल कर दी है, सिर्फ 1, 50 इनकी आई है तो Grand League की बहुत सांदर चोईस हो जाते हैं Small League में आप इन्हें avoid करकर चल सकते हो उसके बाद quality grand home, इनका देखोगे तो 21 run, 32 run, यहाँ पर 2 run 2 wicket यहाँ पर इन दौनों मैचों में इने गेंदबाजी नहीं कराई गए 30 run wicket नहीं मिला, 13 run 0 wicket, 19 run 1 wicket, 37 run 0 wicket वारा run 2 wicket, यहाँ पर 0 wicket, यहाँ पर गेंदबाजी नहीं कराई गए 33 run बनाए, और 7 run wicket नहीं मिला तो गेंदबाजी की भी है ना, तो गेंदबाजी सितना कुछ खास प्रोफमेंस करकर नहीं देखा, आप दोस्तो हमेंने चूज करेंगे हमारे टीम में इनकी जगे बनती है या नहीं बनती, उसके बाद आप देखोगे बेंजामेन मैंटाने, इनका देखोगे 11 रन विकेट नहीं मिला दोस्तो, यहाँ पर जीरो और जीरो विकेट, दो विकेट और एक विकेट, मतलब ठीक ठाक गेंदबाजी इनकाले और फिर दो विकेट निकाले तो इम्पोडेंट गेंदबाज आपके लिए हो सकते हैं, उसके बाद नाम आता है बैस आगर का, आगर का आप दे अब इन्होंने गेंदबाजी की है तो दोस्तो इने विकेट जरूर मिला है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है इनसे पूरे चार ओवर गेंदबाजी नहीं कराई जाती है, जी हैं दोस्तो, कभी-कभी इनसे पूरे चार ओवर गेंदबाजी नहीं कराई जाती है, सिर्फ तीन विकेट निकाले इससे पहले विकेट नहीं मिला एक विकेट और फिर जीरो विकेट पिलेर अच्छे हैं है रिकेऊन वे आप चाहो तो इन्हें ट्राइख कर शकते हो आप चाहो तो इन्हें आवायर करकर भी चल सकते हो उसके बाद आप देखोगे यहां पर पीटर शीडिल पीटर श्रिल का आप देखोगे दो विकेट दोस्तो टीम के कैप्टन है और डेथ होवर में गैंद बाजी करेंगे खास बात इनकी यह रहने वाली है कि यह डेथ होवर में गैंद बाजी करने वाले हैं और वहाँ पर विकेट मिलने के चांसे डेथ होवर में सबसे ज्यादा बढ़ जाते हैं यहां पर यह दोस्तो खेली नहीं फिर एक रन बनाया है फिर जीरो जीरो फिर दो रन बनाया है दोस्तो यहां पर फिर जीरो रन जीरो विकेट तो प्लेयर आपके लिए अच्छे हैं उसके बाद दोस्तो यहां पर कोई भी चेंजिस होगा तो अपडेट में कर दूंगा उसके बाद बात की जाए Sydney Sixer के बारे में तो इनका देखोगे जॉस फिलेप आपको open कर तो ही नेजर आ जाएंगी और सांदर फोम है दोस्तो जॉस फिलेप मातर एक बले बाद है इस दोस्तो बिकिट पर दो मुकाबले खेले हैं और दोनों में ही इसको रिन होने छे रन उसके बाद 10 रन 27 रन 55 रन 33 रन 26 रन कुछ इनिक से नहोंने अच्छी खेल कर दी है प्लेयर बहुत सांदर है जॉस फिलिप को आप अपनी टीब में ट्राए कर सकते हो इसके बाद कोटरिस पैटरसन दोस्तो तेईस रन बनाए फिर दो रन बनाए फिर 38 रन फिर यहाँ पर आप 17 रन और फिर दोस्तों यहाँ पर इन्होंने 24 रन की इनिक्स खेली कुटरिस पैटरसन दोस्तों यह भी भरोसे मंदवले बाद है मौसेस हैंडिकिस हैंडिस कर देखोगे आप सिर्फ एक इनिक्स यदि इनकी निकाल दी जाए 52 रन की तो इन्होंने इन्होंने की नहीं है दोस्तों यदि आप ट्राइ करना चाहते हो तो कर सकते हो दोस्तों इनकी ओर से सबसे कंसिस्टेंस बले बाद हैं जोडन सिल्क जोडन सिल्क का आप देखोगे सतर रन, उन्सट रन, पंदर रन, इकतालीस रन यहाँ पर फिर देखोगे पंदर रन, उन्नीस रन, तीस रन मलब हर एक मुकाबले में प्रुफमेंस किया है जितनी इनकी बले बादी आई अब दोस्तों खराब किसमत ए रहती है कभी-कभी इनके साथ यदि इनका टॉप ओ आपके लिए grand league की choice से small league की में आप इन्हें avoid करकर चल सकते हो, दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे head and care, head and care को आप अपनी टीम में try कर सकते हो, यहाँ दोस्तों head and care का आप देखोगे 2 run, sorry 2 wicket, फिर 1 wicket, फिर 0 wicket, इसके बाद आप देखोगे 27 run 1 wicket, 2 wicket, 2 wicket, 2 wicket, और फिर देखोगे 32 run 2 wicket, 42 run 1 wicket, और 13 run, यहाँ पर wicket नहीं मिला, पिलियर अच्छे है head and care, आप डेपने लीड है, अपनी टीम में try कर सकते हो, उसके बाद scene award, जो कि अभी इन दौनों टीम की ओर से, सबसे ज़्यादा wicket निकालने पर लिए हैं, दोस्तों, scene award, scene award के बाद दोस्तो head and care, head and care के बाद बैस आगर, दोस्तों, इस मुकाबले में यह 3 गैंदवाज हैं, जिन्होंने सबसे ज़्यादा wicket निकाली हैं, अभी तक दोस्तों, इन दौनों टीमों में, यहाँ पर देखोगे 3 wicket, 3 wicket, दोस्तों, ए दोनों सुरवात में भी गैंदवाजी करेंगे, औ आपके लिए सांदर चोईस हो जाता है, कैप्टेंसी, वाइस कैप्टेंसी, एक मैथू सौरट हो गया है दोस्तों, और head and care, और scene about, यह भी दोनों सांदर चोईस है, कैप्टेंसी, वाइस कैप्टेंसी के लिए, आप इन हित दे सकते हो, उसके बाद आप देखोगे, वें से रिस्की हो सकते हैं, नेथन लाइन सायद आपके लिए खेलती हुईने ज़र ना आएं, लेकिन इस टीपो कीप खेलेंगे, और अच्छी चोईस से टीपो कीप हो जाते हैं, दोस्तों, यहाँ पर कोई भी चेंजिस होगा, तो अपडेट में आपके लिए टेलीर आमपर क खेला है, और उसमें नोंने 40 रन बना है, साथ में दोस्तों, एबरेज 40 से का है, स्ट्राइक रेट 121 का है, तो दोस्तों, आप समझ सकते हो कि एक मुकाबले में हम ज्यादा जज नहीं कर सकते हैं, प्लेयर को सेंपल साइज कापी छोटा है, उसके बाद आप जोस फिलिप क 126 के स्ट्राइक रेट है, हालाकि स्टीमन से में प्लेयर अच्छी है, और चुकि ऑपन कर रहे हैं, तो आपको और थोड़े से ज़्यादा इंपोडेंट हो जाते हैं, मौसेस हैंडिक्स का आप देखो कि 12 मुकाबलों में 301 बना है, 33 का अबरेज है, और दोस्तों, 121 का स् से आए, कि इन्होंने दोस्तों, जो रिसेंटली इनका फॉर्म चलना है, वो एतना अच्छा नहीं है, लेकिन पिलेयर बहुत सांदार है, आप इन्हें ट्राइ कर सकते हो, हैरी थोर्टन तीन मुकाबलों में 7 बिकिन निकाले हैं, साइद एक खिलती हुई नजर ना है, ट् के बाद आए, आप देखोगे, बेनुपर, तो बेनुपर मैंने बताया कि जोस फिलिप, इन्होंन दोस्तों, एक फिप्टी लगाई है, और एक मैच में साइद, दोस्तों, 43 के आजपास स्कोर किया था, टोटल दोना ही मुकाबलों में, 115 के स्कोर है, तो जोस फिलिप तो आपके लिए काफी important player है, दोस्तों, मैंने आपके लिए combination ready करकर रखा है, तो वो combination मैं आपके लिए दिखा दूँगा, लेकन उससे पहले आपने my family में download कर लेजीगा, link आपको my family में वीडियो को description में मिल जाएगी, download करकर आप राज बंटू 3 code डालोगे, तो आपके लिए 100 रुपय cash bonus आजाएगा, और यदि आप 500 cash bonus चाहते हो, तो आप add the rate dream creep group करकर, हमें भापर follow कर लेजीगा, जो भी follow करेगा दोस्तों, हम उसको 500 रुपय का cash bonus transfer कर देंगे, तो आप दोस्तों, इस सुबधाकल आप भी यहाँ पर ले सकते हो, यदि आपके पास पैसे नहीं है, तो हम आप हर एक मैच में आपके लिए, दोस्तों, 10,000 तक का free give up लब्द करा रहे हैं, उसके अलाब दोस्तों, यदि आप एक high investor हो, तो आप इस पर low entry piece में, low competition में खेल सकते हो, वह सांदर एपल किसाने, आप एक बार जरू इसे try करकर देखेगा, दोस्तों, खेर हम आप ट कि क्रिशलीन नहीं खेलने बाले, एडाम हुच को दोस्तों, आप try करना चाहे तो कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर आपके पास kotres Patterson है, mosses Sandikis दोस्तों, इन्हें try करूंगा, और Stephen Smith, इन तीन बल्ले बाजों को मैं अभी try करने बाला हूँ, यदि आप दोस्तों, यहाँ पर kotres Patter Patterson की जगे, एडाम हुच को try करना चाहेते हो, तो इन्हें कर सकते हो, क्योंकि ठीक ठाक form इनका चलना है, या दोस्तों, इनकी जगे आप Jordan Silk को भी try कर सकते हो, अब हम बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर All-Rounder सेक्शन में, मैं तुस्तों, मुझे Travis Head को try करना है, यहाँ दोस करेगा, आप दोस्तों, safe के साथ भी जा सकते हो, क्योंकि यह लगातार अच्छा promise करते होगी नजर आ रहे हैं, तो आप इनके साथ भी जा सकते हो, लेकिन मैं थोड़ी सी risk लेने में, दोस्तों, मुझे मज़ा आता है, तो मैं Travis Head को यहाँ पर try करने बाला हूँ, यहाँ पर Cameron Wise है, Nathan Ryan आपके लिए साथ मेरे साथ चे तो खिलते हुए नजर नहीं आएंगी, और मेरे पास जो भी अपडेट आएगी मैं टेलिग्राम पर अपडेट करूँगा, तो प्लीज आप टेलिग्राम जोइन करना हमारा बिलकुल मत भूलिएगा, तो फिलाल किस्तितीम दोस्त और Vice Captaincy देना चाहते हो न दोस्तों, तो आप ऐसा भी कर सकते हो, हाला कि आपके लिए जो Final Captain, Vice Captain है, आप्टर टोस में टेलिग्राम पर अपडेट कर दूँगा, तो प्लीज आप टेलिग्राम ज़रू जोइन कर लिजेगा, टीम का Final Preview आप यहां से देख लिजगा, दोस्त को लेना है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद,